दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं mpokket loan app से किस तरह से लोन अप्लाई किया जाता है और उस लोन के पैसे को बैंक में कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है। दोस्तों, अगर आपको भी इंस्टेंट लोन चाहिए, आप इंस्टेंट लोन पाना चाहते हैं तो mpokket बहुत ही best loan app है जहां से आपको इंस्टेंट लोन मिल जाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं कि mpokket ऐप से किस तरह से लोन के लिए अप्लाई किया जाता है और लोन अमाउंट को बैंक में कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, mpokket ऐप से लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको mpokket instant loan app को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों, mpokket instant loan app का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिस लिंक पे क्लिक करके आप बहुत ही आसानी से mpokket instant loan app को इंस्टॉल कर पाएंगे। तो चलिए, मेरा पहले से इंस्टॉल है, मैं ओपन कर लेता हूं और आपको दिखाता हूं कि कैसे आपको इसमें लोन अप्लाई करना है। अब जैसे आप mpokket ऐप को ओपन करेंगे तो इस प्रकार आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिख रहा है, आप गेट स्टार्टेड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप यहाँ पे गेट स्टार्टेड ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपको अपने डिवाइस का कुछ परमिशन इसको अलाउ करना है। तो आप नीचे I accept permission और टर्म कंडीशन का चेकबॉक्स देख पा रहे हैं, इस पर आप टिक मार्क लगाएंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब कुछ सेकंड वेट करेंगे। अब दोस्तों, इस ऐप में लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर और गूगल का ऑप्शन दिख रहा है, तो मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। Then इसके बाद सेंड ओटीपी का ऑप्शन आपको दिख रहा है, आप सेंड ओटीपी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब कुछ सेकंड वेट करेंगे, आपके दिए हुए मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी ऑटोमेटिक ही डिटेक्ट हो जाएगा। अब जैसे ही ओटीपी डिटेक्ट हो जाता है, आपके मोबाइल में जितने भी ईमेल लॉगिन रहेगा सभी ईमेल का लिस्ट आपके सामने आ जाएगा। आपको अपना एक ईमेल सेलेक्ट कर लेना है लॉगिन करने के लिए। अब जैसे आप ईमेल को सिलेक्ट कर लेते हैं, आपका ईमेल भी लॉगिन हो जाता है। अब देख सकते हैं आपके सामने इस प्रकार फर्स्ट पेज आ जाएगा लोन अप्लाई करने के लिए, जहां पे आपको सिलेक्ट करना है आपका करंट स्टेटस क्या है। तो दोस्तों, mpokket एक ऐसा loan app है जहां पे हर कैटेगरी के लोगों को लोन दिया जाता है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो भी आप इस ऐप से लोन ले सकते हैं, अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो भी लोन ले सकते हैं, अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेसमैन हैं तो भी आप इस ऐप से लोन ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से अपना स्टेटस को सिलेक्ट करेंगे। चलिए हम यहाँ पे I am salaried employ को सिलेक्ट करते हैं। हम जिसका लोन अप्लाई कर रहे हैं वे एक सैलरीड पर्सन है, तो हम I am a salaried employee को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद आप कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब जैसे ही कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो, तो अगर आप सैलरी पर्सन को चूज़ करते हैं, आप अपने हिसाब से अपना कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे। और अगर आप सैलरी पर्सन को चूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है how do you receive your income. तो आपका जो सैलरी आता है वो आपको बैंक अकाउंट के थ्रू डायरेक्टली दिया जाता है या फिर चेक के थ्रू, तो आप सिलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पे इन बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद आपको कंटिन्यू ऑप्शन दिख रहा है, कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब कुछ सेकंड वेट करेंगे। अब आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा जहां पे आपको रेफरल कोड यहां पे मांगा जाएगा। तो अगर आपके पास रेफरल कोड है तो दे सकते हैं, नहीं तो आप I do not have a referral code को सिलेक्ट करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपके सामने नया पेज आ चुका है, जिस पेज में आपको लैंग्वेज को चूज़ करना है। यहाँ पे बताया गया है अगर mpokket की ओर से आपको कॉल आता है, लोन एजेंट का कॉल आता है, mpokket के जो भी एजेंट है अगर उनका कॉल आता है तो आप उनके साथ किस भाषा में किस लैंग्वेज में बात करना चाहेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे हिंदी लैंग्वेज को सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद आपको कंटिन्यू ऑप्शन दिख रहा है, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, कुछ सेकंड वेट करेंगे। अब आपको फिर से यहाँ पे परमिशन अलाउ करना है तो आपको एग्री ऑप्शन दिख रहा है, एग्री ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आप एसएमएस मैसेज का परमिशन अलाउ कर देंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं आप सक्सेसफुली mpokket ऐप पे लॉगिन हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पे बताया गया है कि आप mpokket ऐप से एक हज़ार से लेकर बीस हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हैं। दोस्तों मैं आप आपको बताना चाहूँगा फर्स्ट टाइम आपको कम अमाउंट का लोन इसमें मिलता है, लेकिन जैसे आप इस ऐप से लोन लेते रहेंगे और लोन को टाइम पे चुकाते रहेंगे यानी रीपेमेंट करते रहेंगे तो आपका लोन अमाउंट भी यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है, यानी आपका लिमिट बढ़ जाता है। अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है चूज़ द अमाउंट, तो आप कितना हिसाब से लोन लेना चाहते हैं उस अमाउंट को चूज़ कर लें। तो देख सकते हैं अमाउंट चूज़ करने का आपके सामने ऑप्शन आ चुका है। मैं यहाँ पे एक हज़ार रुपये का लोन लेना चाहता हूँ, तो चलिए हम एक हज़ार का अमाउंट सिलेक्ट कर लेते हैं। अब इसके बाद आपको यहाँ पे टेनर को सिलेक्ट करना है कि आप कितने दिनों के लिए इस लोन को लेना चाहते हैं। तो चलिए हम टेनर को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो टेनर यहाँ पे तीस से लेकर नब्बे दिनों का दिया गया है, तो चलिए हम टेनर को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब जैसे आप लोन टेनर को सिलेक्ट कर लेते हैं तो देख सकते हैं आपके सामने लोन का कंप्लीट डिटेल यहाँ पे शो हो जाता है। जैसे कि आप जो लोन ले रहे हैं उस लोन में से कितना पैसा आपके अकाउंट में आएगा, कितना आपको अपफ्रंट फी लगेगा, जीएसटी कितना आपको देना है, कितना आपको रिपेमेंट करना है, सारा डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसा कि हम यहाँ पे एक हज़ार रुपये का लोन ले रहे हैं तो मेरे अकाउंट में नौ सौ इकतालीस रुपये आएंगे। अपफ्रंट फी जो है वो पचास रुपये कट होंगे, जीएसटी नौ रुपये कट होंगे और मुझे टोटल अमाउंट एक हज़ार चालीस रुपये पे करने होंगे। तो अगर आपको लोन को लेना है तो आप रिक्वेस्ट लोन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप रिक्वेस्ट लोन ऑप्शन पे क्लिक करते हैं फिर से आपको परमिशन अलाउ करने होंगे, तो आप एग्री ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और वो लोकेशन का एक्सेस अलाउ कर देंगे। अब कुछ सेकंड वेट करेंगे।
अब दोस्तों देख सकते हैं अब आपको फिर से कुछ अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको फिल करना होगा, आपको अपना प्रोफाइल को क्रिएट करना होगा। तो प्रोफाइल क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड का ऑप्शन दिख रहा है, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। अब जैसे आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं सबसे पहले आपका केवाईसी वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करने होंगे। आप जहां काम करते हैं एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन आपको देना है। इसके बाद आपको एक सेल्फी वीडियो अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे चलिए हम केवाईसी वेरिफिकेशन को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे जैसे आप केवाईसी वेरिफिकेशन को सिलेक्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है। देन इसके बाद आप अपना पिन नंबर डालेंगे। इसके बाद आप केवाईसी डॉक्यूमेंट टाइप चूज़ करेंगे। तो यहाँ पे आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट में वोटर आईडी का ऑप्शन मिल जाएगा, पासपोर्ट का, ड्राइविंग लाइसेंस और आधार का ऑप्शन मिल जाएगा। आप अपने हिसाब से अपना डॉक्यूमेंट टाइप को चूज़ कर लेंगे। इसके बाद अगर आप आधार नंबर को चूज़ करते हैं, जो भी आप डॉक्यूमेंट चूज़ करेंगे उस डॉक्यूमेंट का नंबर आप यहाँ पे डालेंगे। अब दोस्तों जैसे आप अपना फोटो अपलोड कर देते हैं, पेन नंबर डाल देते हैं, आधार को वेरीफाई कर लेते हैं। इसके बाद अपने आधार को भी आपको अपलोड करना होगा, आधार का फोटो खींच के। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना फ्रंट साइड आधार को अपलोड करना है। इसके बाद आपको बैक साइड अपने आधार का फोटो अपलोड करना है। इसके बाद आप सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे आप केवाईसी डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हैं तो देख सकते हैं आपका केवाईसी वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है। अब आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करना है तो बेसिक इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों बेसिक इन्फॉर्मेशन में आपको अपना कंप्लीट डिटेल यहाँ पे फिल करने होंगे, जैसे कि आपका फर्स्ट नेम, मिडल नेम डालेंगे, अपना लास्ट नेम डालेंगे, जेंडर को सिलेक्ट करेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप अपना मैरिटल स्टेटस डालेंगे, अगर आपका शादी हो चुका है तो मैरिड, शादी नहीं हुआ तो सिंगल। इसके बाद आप अपना हाईएस्ट क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट करेंगे कि आप कितना तक पढ़े हैं। इसके बाद आप अपना फादर नेम डालेंगे। इसके बाद आप अपना मदर नेम डालेंगे। अब दोस्तों बेसिक इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपको एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन फिल करना है, तो आप एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे। अब आप अपना कंप्लीट एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे। जैसे कि यहाँ पे कंपनी नेम पूछा गया है तो आप जिस कंपनी में काम करते हैं उस कंपनी का नाम डालेंगे। इसके बाद आप अपना ऑफिस एड्रेस डालेंगे, अपना ऑफिस का पिन कोड डालेंगे। इसके बाद आप अपना वर्क टाइप को सिलेक्ट करेंगे कि आप फुल टाइम वर्क करते हैं या फिर पार्ट टाइम वर्क करते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे नेचर को सिलेक्ट करना है कि आप किस टाइप का काम करते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस अपना डाल देना है कि आप कितने दिनों से इस काम को कर रहे हैं, तो आप अपना एक्सपीरियंस को सिलेक्ट करेंगे। देन नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों जैसे आप अपना एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन को फिल कर देते हैं तो आपका एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाता है। अब आपको अपना एक सेल्फी वीडियो अपलोड करना होगा। तो सेल्फी वीडियो अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको सबमिट ऑप्शन दिख रहा है, सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो भी लिखा हुआ है उसको आपको रीड करते रहना है, तो ये आपका रिकॉर्ड होगा और आपका वीडियो क्रिएट हो जाएगा। अब जैसे ही दोस्तों आप अपना सेल्फी वीडियो अपलोड कर देते हैं, आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाता है और आपका एप्लीकेशन चला जाता है अंडर रिव्यू में, जहां पे mpokket कंपनी की ओर से आपके एप्लीकेशन को जांच किया जाएगा। आप जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं उसमें आपका जो भी डॉक्यूमेंट है वो देखा जाएगा। अगर आपका सब कुछ सही होता है, आपका डॉक्यूमेंट ओरिजिनल होता है तो आपका लोन अप्रूव कर दिया जाएगा। अब जैसे आपका लोन अप्रूव हो जाएगा आपको मैसेज भी मिल जाएगा, साथ ही आपको mpokket की ओर से कॉल भी आ सकता है। तो जैसे आपका लोन एप्लीकेशन अप्रूव हो जाता है आप अपने लोन अमाउंट को डायरेक्टली बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप mpokket ऐप में लॉगिन होंगे और डायरेक्टली आप लोन अमाउंट को अपने बैंक में ट्रांसफ़र भी कर पाएंगे। तो ये है दोस्तों mpokket ऐप से लोन अप्लाई करने का तरीका, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस दिखा दी है। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है वीडियो के नीचे comment कीजिए और वीडियो को आगे शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।